तो दोस्तों आज आप सभी को बताऊंगा आप लोग लव शायरी वाला वीडियो एडिटिंग कैसे कर सकते हो। तो दोस्तों एक भाई का कमेंट्स आया था, भाई ऐसा वीडियो एडिटिंग लाओ। तो दोस्तों उस भाई के लिए स्पेशल वीडियो एंड आप सभी के लिए भी स्पेशल वीडियो। तो दोस्तों इस भाई का अकाउंट देख लो, सेम इसी टाइप का वीडियो अपलोड करके अपने अकाउंट को बहुत ज़्यादा ग्रो किया है। तो ऐसे ही आप सभी को अपने अकाउंट को ग्रो करना है तो बस इस वीडियो को आप लोग पूरा फुल वॉच कर लो एंड ऐसा एडिटिंग सीख लो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। ओके तो दोस्तों सबसे पहले आप सभी को अपने पिक्सल लैब एप्लीकेशन को ओपन कर लेना होगा। तो देख लो एंड दोस्तों आप सभी को कुछ इस टाइप से इंटरफेस दिखने को मिल जाएगा। तो ऊपर के साइड में देख लो थ्री डॉट का ऑप्शन होगा, उस पर जाना है एंड इसमें से इमेज साइज को सिलेक्ट कर लेना है एंड यहाँ से जो 1280 है इसको यहाँ से कट कर 720 कर देना है, 720 एंड इसको ओके कर देना। तो देख लो कुछ इस टाइप से आ जाएगा अपना इंटरफेस। तो इसको यहाँ से डिलीट कर देना है। अब आप सभी को कलर को चूज करना होगा। तो देख सो यहाँ से नीचे इस यहाँ से फोर्थ नंबर ऑप्शन में आ जाना है एंड आप सभी को यहाँ से कलर में जाकर व्हाइट कलर को सिलेक्ट कर लेना है। तो देख लो एंड इसको ओके कर देना। अब आप सभी को अपने जिस भी इमेज को इसमें यूज करना है उसको आप सभी को ऐड करना है। तो देख लो ऊपर के साइड में यहाँ से कोने में प्लस पर जाना है एंड फ्रॉम गैलरी टैप करना है। अब फ्रॉम गैलरी टैप करने के बाद अब आप सभी को यहाँ से ना जो आपको इमेज को यहाँ से आप लोग यूज करना चाहते हो उस इमेज को आप लोग यहाँ से सिलेक्ट कर लेना। देख लो इसको मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ एंड इसको हल्का सा कट कर देना स्क्वायर साइज में। आप लोग अपने हिसाब से साइज रख लेना जितना बड़ा चाहिए। एंड अब इसको डन कर देता हूँ। अब इसके साइज को छोटा कर लेना है। तो देख लो यहाँ से साइज को छोटा करके यहाँ पर आप लोग लगा देना कुछ स्टेप से। एंड यहाँ पर लगाने के बाद अब आप सभी को देख लो यहाँ से बीच वाले ए के बाद यहाँ से बीच वाले ऑप्शन में जाकर यहाँ से इसका यहाँ से एक स्ट्रोक वाला ऑप्शन होगा। तो स्ट्रोक में जाकर इसको यहाँ से इनेबल कर देना है एंड ब्लैक कलर को सिलेक्ट कर लेना एंड इसको हल्का सा यहाँ से इसको फोल्ड कर देना है एंड इसको ओके। अब क्या करना है, अब आपको शेडो में जाना है। तो यहाँ से इसी के बाद शेडो में जाकर इसको भी इनेबल कर देना है और इसके यहाँ से ब्लर, यहाँ से जो ब्लर रेडियस है इसको यहाँ से आप लोग सेवन कर देना, कुछ यहाँ से फाइव कर देना, आप लोग फाइव सिक्स आप लोग रख सकते हो एंड इसको ओके करना है। जस्ट इसके ही बाद आप सभी को इनर शेडो होगा तो इसको यहाँ से इसको भी इनेबल कर देना एंड वाइट कलर को सिलेक्ट कर देना और इसके ब्लर रेडियस को यहाँ से हल्का सा माइनस कर देना फाइव में। अब इसको ओके। तो देख लो अपना इमेज बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो यहाँ से देख लो कुछ स्टेप से हो गया। तो अब आपको इसको यहाँ से लॉक कर देना है। तो यहाँ पर आना है एंड यहाँ से लॉक वाले पर टैप कर देना है। अब आप सभी को अपने शायरी को लिखना है। तो सबसे पहले आप सभी को अपने शायरी को कॉपी करना होगा। तो मैं अपने नोट्स में कॉपी कर कर रखा हुआ तो देख लो तो यहाँ से इसको यहाँ से मैं कॉपी कर लेता हूँ। आप लोग गूगल से जाकर डाउनलोड सॉरी इसको कॉपी कर सकते हो, जैसा शायरी चाहिए वैसा।
तो आप सभी को यहाँ से फिर से प्लस पर जाकर टेक्स्ट पे जाना है एंड इसको यहाँ पर जाना है एंड इसको डिलीट कर कर इसको पेस्ट कर देना है। अब ना जो यहाँ से है इसको यहाँ से हल्का सा डैश दे देना ताकि ये बीच में आ जाए। तो देख लो कुछ स्टेप से एंड इसको ओके कर देना। अब आपको यहाँ से हल्का सा साइड में कर देना है एंड इसके साइज को सबसे पहले छोटा कर कर यहाँ पर लगा देना है। अब ना इसके कलर को सिलेक्ट करना है, तो आप लोग को यहाँ से ए वाले ऑप्शन में आ जाना है, देख लो। एंड आप सभी को कलर को ब्लैक कर लेना है, देख लो यहाँ से ये डार्क ब्लैक हो गया। अब इसको ओके करना है। अब आप सभी को यहाँ से फॉन्ट में जाना होगा, देख लो यहाँ से, एंड आपको माई फॉन्ट में जाना है। और दोस्तों इस फॉन्ट का लिंक मैं आप सभी को अपने टेलीग्राम पर दे दिया हूँ, जाकर डाउनलोड कर लेना और टेलीग्राम पर ज्वाइन से ज़रूर कर लेना। अब इसको ओके कर देना है। तो देख लो ये कितना अच्छा फॉन्ट है, तो आप सभी को यहाँ पर लगा देना है। देख लो हल्का से यहाँ से नीचे कर लेना यहाँ पर, हाँ। तो इतना हो जाने के बाद अब आप सभी को यहाँ से फिर से प्लस पर जाना है एंड टेक्स्ट पे जाना है। अब आप सभी को यहाँ से लिखना है इंस्टा और अपने इंस्टाग्राम का आईडी आप लोग यहाँ से लिख लेना। एंड इंस्टा लिखने के बाद आप सभी को ये वाला स्लैश दे देना है और अपने इंस्टाग्राम का यहाँ से नेम लिख लेना है। तो यहाँ से देख लो मैं अपने इंस्टाग्राम का नेम यहाँ से लिख ले रहा हूँ। तो आप लोग देख लो यहाँ से आप लोग बिल्कुल भी वीडियो को स्किप मत करना है एंड इसको ओके कर देना है। अब नीचे के साइड में लाकर इसको भी यहाँ से आकर ब्लैक कलर को सेलेक्ट कर लेना है, देख लो, ताकि डार्क हो जाए। अब इसको ओके कर कर आप सभी को यहाँ से फॉन्ट में जाना है। तो देख लो फॉन्ट में जाकर आप सभी को इसी में से फॉन्ट यूज कर लेना है ये वाला। अब इसको ओके कर देना। आप लोग कोई सा भी फॉन्ट को यूज कर सकते हो, बट ये वाला अच्छा लग रहा है ये वाला, तो इसको आप लोग यूज करना है। तो देख लो यहाँ पर लगा देना कुछ स्टेप से एंड साइज को हल्का सा और छोटा कर देता हूँ एंड आपको यहाँ से हल्का सा यहाँ पर, हाँ यहाँ पर लगा देना एंड इसको हल्का सा ऊपर कर देना, देख लो कुछ स्टेप से। एंड अब आप सभी को कुछ इमो यहाँ से इमोजी को ऐड करना है। तो फिर से प्लस पर जाकर टेक्स्ट पे जाना है एंड कट कर कर इसको यहाँ से डिलीट कर देना है। एंड आप सभी को अपने शायरी के हिसाब से इमोजी को सिलेक्ट कर लेना एंड इसको ओके कर देना। तो अब आपको इमोजी को यहाँ पर लगा देना है नीचे के साइड में। अब इमोजी में कुछ ना यहाँ से आप सभी को परछाई वाला यहाँ से इफेक्ट देना है। तो सबसे लास्ट में आ जाना, रिफ्लेक्शन में जाकर इसको इनेबल कर देना और इनेबल करने के बाद कुछ नहीं, बस इसको ऐसे ही रहने देना है। तो देख लो ये बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो यहाँ से साइज को हल्का सा छोटा कर लेना अपने हिसाब से, आप लोग देख लेना। तो जब इतना हो जाएगा तो देख लो पूरा कम्प्लीटली अपना ये बन चुका है, तो बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो अब इसको सेव करना है, तो ऊपर के साइड में शेयर में जाना है एंड सेव टू गैलरी कर देना। तो देख लो अब ये आपके गैलरी में सेव हो चुका है। तो अब आप सभी को क्या करना है, यहाँ से सबसे पहले मैं डाटा को ऑन कर लेता हूँ। अब आपको यहाँ से किसी भी वीपीएन को कनेक्ट कर लेना है एंड उसके बाद कैपकट एप्लीकेशन को ओपन करना है। तो देख लो यहाँ से अब आपको न्यू प्रोजेक्ट पर टैप कर देना होगा एंड जो फोटो आप लोग सेव किए हो उसी को यहाँ से आप सभी को ऐड करना है। तो देख लो यहाँ से अब आपको ना इसका जो यहाँ से आप लोग जितना सेकंड का आपका सॉन्ग होगा उतना सेकंड का इसको आप लोग बढ़ा लीजिएगा। एंड इसके लास्ट में देख सकते हो एक ये फालतू का पार्ट होता है, तो इसको डिलीट कर देना। अब आप सभी को शुरू में आ जाना है एंड नीचे आप सभी को ऑडियो का ऑप्शन होगा सेकंड नंबर ही, तो ऑडियो पे जाकर यहाँ से थर्ड नंबर ऑप्शन एक्सट्रेट का होगा, तो इसी पर टैप करना एंड इंस्टाग्राम पर से कोई भी रील डाउनलोड कर लेना जो आपको ऑडियो यूज करना हो। एंड इसको आप लोग को यहाँ से इंपोर्ट साउंड ओनली कर देना, क्योंकि इसमें से वीडियो में से ही ऑडियो निकलता है इस ऐप में। तो देख लो एंड यहाँ से म्यूजिक अपना आ चुका है। तो अब क्या करना है, अब आप सभी को ना यहाँ से बैक आकर कुछ यहाँ से देख लो टेक्स्ट में कलर वाला जो आप लोग प्रीव्यू में देखे होंगे कलर से यहाँ से जा रहा था, यहाँ से लेफ्ट से राइट की ओर, तो आप सभी को उसको ऐड करना है। तो नीचे ओवरले में जाकर ऐड ओवरले करना है एंड ऐड ओवरले करने के बाद उसके यहाँ से कलर वाले पीएनजी, यहाँ से कलर वाला जो है यहाँ से इफेक्ट, इसका भी लिंक आप सभी को देख लो ये डिस्की Telegram में मिल जाएगा, आप लोग जाकर डाउनलोड कर लेना। तो ब्लेंड में जाना है नीचे की साइड में एंड देख लो ब्लेंड में जाने के बाद इसको यहाँ से आप सभी को लाइटन कर देना है और लाइटन करने के बाद हल्का सा जूम कर लेना ताकि दोनों यहाँ से टेक्स्ट पाए और आप सभी को यहाँ पर लगा देना है। तो देख लो यहाँ पर लगाना है एंड इसको ओके करना। तो अभी एक बार इसको मैं यहाँ से प्ले करता हूँ तो देख लो कैसे जो अपना यहाँ से कलर वाला आ रहा है। तो then इतना हो आप सभी को यहाँ पर हल्का सा और यहाँ से कर देना है। तो जब इतना हो जाएगा तो अब इसको कॉपी कर लेना है। तो यहाँ से नीचे के साइड में ही कॉपी वाला ऑप्शन होगा, देख लो। तो यहाँ से इसको कॉपी कर देता हूँ एंड एक बार और कॉपी कर देता हूँ। अब यहाँ पर आकर आप सभी को जो फालतू इसमें है इसको यहाँ से नीचे स्प्लिट होगा, तो स्प्लिट पर टैप कर कर जो फालतू है इसको यहाँ से सिंपल से डिलीट कर देना है। तो अब देख लो ऐसे कलर कैसे जा रहा है, तो इससे बहुत ही अमेजिंग अपना लग रहा है, देख लो कितना अच्छा लग रहा है। तो अब इतना हो गया, तो अब एक और बटरफ्लाई को ऐड करना है। तो फिर से आपको एड ओवरले में जाना है एंड एड ओवरले में जाने के बाद आप सभी को यहाँ से बटरफ्लाई वाला जो पीएनजी है वो भी आप सभी को मिल जाएगा, सबका लिंक मिल जाएगा। तो फिर से ब्लेंड में जाकर इसको भी यहाँ से लाइटन कर देना है। तो देख लो एंड इसके साइज को हल्का सा यहाँ से छोटा कर लेना और यहाँ पर कोने के साइड में लगा देना है। तो देखते हैं इसको ओके कर देते हैं एंड यहाँ पर आप सभी को अच्छे से एडजस्ट करना है बटरफ्लाई वाला। तो देख लो अब इसको एक बार मैं प्ले करता हूँ तो देख लो बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो अब इसको यहाँ से वीडियो के हिसाब से आकर इसको भी नीचे स्प्लिट पर जाना है एंड इसको भी कट कर कर डिलीट कर देना है जो फालतू का हुआ। तो यहाँ से देख लो भाई कुछ स्टेप्स है अपना एडिटिंग। तो यहाँ से देखो ये कलर्स वाला जा रहा है एंड बटरफ्लाई बहुत ही हार्ड लग रहा है। तो इसमें कुछ इफेक्ट को ऐड करते हैं ताकि बहुत ही अच्छा लगेगा। तो जो आपका वीडियो का लेयर होगा उस पर टेपना अपने फोटो पे एंड नीचे आप सभी को सॉरी यहाँ से आप सभी को यहाँ से बैक आ जाना है और देख लो यहाँ से नीचे इफेक्ट वाला ऑप्शन होगा, इफेक्ट वाला, तो उस पर जाकर वीडियो इफेक्ट में चले जाना है। एंड वीडियो इफेक्ट में जाने के बाद आपको यहाँ से थोड़ा सा वेट करना है, तब तक ये डाउनलोड होता है। अब आपको यहाँ से नीचे आप सभी को स्क्रॉल करना है। तो देखो आप सभी को ये वाला मिल जाएगा क्रोमेटिक वाला ऑप्शन। तो देख लो यहाँ से क्रोमेटिक में जाकर इस पर इसको एडजस्ट करना है। तो इसके एनसीटी को यहाँ से जो एनसीटी है इसको हल्का सा घटा देना है, तो इसको आप लोग ट्वेंटी रख सकते हो।
और इतना हो जाएगा तो अब आपको ओके कर कर यहाँ से देखते हैं इसको। अब जो इसका यहाँ से ड्यूरेशन है वीडियो के हिसाब से रख देना। एंड इसको अभी अपना एडिटिंग कंप्लीट हो चुका है। तो एक बार दिखाते हैं कैसा जो एडिट हुआ है। तो इसको प्ले करते हैं तो देख लो ये थोड़ा थोड़ा मूविंग हो रहा है तो उसे बहुत ही अच्छा लग रहा है। एंड बटरफ्लाई और ये कलर वाला हमको तो बहुत अच्छा लग रहा है। तो दोस्तों अब आप इसको एक्सपोर्ट करना है तो ऊपर के साइड में देख लो तीर वाला आइकन है, तो उस पर टैप करना तो ये एक्सपोर्टिंग चालू हो जाएगा। तो I hope कि वीडियो आप सभी को बहुत ही अच्छा लगा होगा। तो आप लोग प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करना एंड अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब तो जरूर करना, बहुत मेहनत लगता है वीडियो बनाने में।